Hi friends, welcome to my channel Mamma and baby. So आज मैं आपको बताऊंगी internal checkup के बारे में। pregnancy में internal checkup कब किया जाता है और क्यों किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं, internal checkup फर्स्ट ट्राइमेस्टर में होता है और एक लास्ट ट्राइमेस्टर में, नाइन्थ मंथ में। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर वाला सब जगह नहीं होता है, वो जनरली इन्फेक्शन देखने के लिए, इन्फेक्शन चेक करने के लिए किया जाता है। और जो नाइन मंथ वाला internal checkup है वो मैक्सिमम सारे डॉक्टर करते हैं। वो इसलिए करते हैं कि उस टाइम पे वो देखते हैं कि आपकी लेबर प्रोग्रेस हो रही है कि नहीं नाइन मंथ में, और आपका जो कर्विक्स का माउथ ओपनिंग कितना है, ठीक है, और बेबी ने अपना हेड एंगेज किया है कि नहीं, यानी कि बेबी ने पोजीशन ली है कि नहीं। तो ये सारी बातें वो चेक करते हैं internal checkup से, ठीक है। तो डिलीवरी के जब आपका लेबर पेन स्टार्ट होता है उसके बाद भी एक दो बार internal checkup करते हैं वो, उस दौरान में जब पेन स्टार्ट होता है। तो internal checkup किस तरह से होता है मैं आपको बता दूं। इसको लेकर बहुत से लोग डरते हैं, इसको लेकर बहुत सी वुमेन डरती है internal checkup को लेकर। एक मन में डर रहता है कि इसमें बहुत पेन होता होगा, इस बात को लेकर। तो मैं आपको बता दूं, internal checkup में क्या करते हैं डॉक्टर, पूरा हाथ नहीं डालते हैं, लगभग दो फिंगर्स, मतलब टू फिंगर्स से वो चेक करते हैं आपका जो वेजिनल एरिया है उसको। टू फिंगर्स वो अंदर डाल के बेबी की पोजीशन चेक करते हैं और यूट्रस चेक करते हैं। तो उसमें हल्का सा पेन होता है, जब वो फिंगर्स डालते हैं हल्का सा पेन होता है, पर इतना ज़्यादा पेन नहीं होता है, ठीक है। तो उस टाइम पे आपको बस रिलैक्स रहना है जब डॉक्टर चेकअप करेगी, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स, वो डॉक्टर ही आपको बोलते हैं बिल्कुल आराम की पोजीशन में आ जाओ, ठीक है। तो उसके बाद डॉक्टर बस फिंगर डाल के चेक कर लेगी अंदर सारी जो उनको चीज़ें चेक करनी होती है। तो बस इतना सा आता है internal checkup. और जब आपका लेबर पेन भी स्टार्ट होता है तो बीच बीच में डॉक्टर चेक करती है कि कितना जो आपके बच्चादानी का मुंह है वो ओपन हो चुका है। तो ये सब चेक करने के लिए internal checkup बहुत ज़रूरी होता है और इससे कोई लॉस नहीं है, ये बहुत ज़्यादा पेनफुल प्रोसीजर नहीं है। मेरा तो pregnancy से पहले भी internal checkup हुआ था मिसकैरेज के कारण, तो बहुत बार हो चुका है, तो उतना पेनफुल नहीं है। तो नाइन मंथ में ये होगा, तो उसको लेकर आप घबराए नहीं और आराम से अपना internal checkup कराएं। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.